नमस्कार आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों, आप लोगों का हमारे आंगनबाड़ी न्यूज़ चैनल में स्वागत है। हमें जो खबर लेकर आए आंगनबाड़ी सेविका सहायिका मिनी बहनों के लिए 10 फटाफट खब बड़ी खबरें जो है कि निकल कर आ रही है। ये 10 फटाफट बड़ी खबरें जो निकल कर आ रही है, ये अलग अलग राज्य से अलग अलग जिले से जो है कि आंगनबाड़ी बहनों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण, बहुत बड़ी जो है कि दस बड़ी खबरें निकल कर आ रही है। आइए हम इसको एक एक करके जो है कि पूरे विस्तार से जानेंगे आंगनबाड़ी बहनों से समेत जो है कि संबंधित ये क्या बड़ी जो है कि खबर निकल कर आ रही है। जैसा कि हम आपको बता दें कि इस दस बड़ी खबरों में जो है कि आंगनबाड़ी बहनों से संबंधित क्या क्या खबरें हैं कि आंगनबाड़ी बहनों की जो है कि कहीं राज्य में मानदेय में वृद्धि किया गया है तो कहीं राज्य में जो है कि आंगनबाड़ी बहनों के रिटायरमेंट की राशि जो है कि बढ़ाई गई है, कहीं राज्य में आंगनबाड़ी बहनों को ग्रेचुइटी लागू किया गया है तो कहीं राज्य में आंगनबाड़ी बहनों को जो है कि ये प्रोत्साहन राशि लागू की गई है। इस तरह की जो है कि बड़ी खबरें निकल कर आ रही है। आइए हम इसको पूरे डिटेल से देखेंगे। उससे पहले आप हमारे वीडियो को अगर लाइक नहीं किए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिए। आइए हम आपको सीधा खबरों की तरफ ले चलते हैं। सबसे पहले जो खबर दिखाने जा रहे हैं, ये सबसे पहली जो खबर निकल कर आ रही है मध्य प्रदेश राज्य से निकल कर आ रही है। यहाँ पे आपको स्क्रीन पे हेडलाइन दिख रहा होगा कि रिटायरमेंट होने पर आंगनवाड़ी को मिलेगा सवा लाख रुपया, 2023 तक का मांगा गया डाटा। तो यहाँ पे रिटायरमेंट पे आंगनवाड़ी वर्करों को सवा लाख रुपया दिया जाएगा जो आंगनबाड़ी कार्यकर्ता को, जिसके लिए 2023 का डाटा मांगा गया है ICDS विभाग की तरफ से। ये हम आपको बता दें कि मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान जो पूर्व मुख्यमंत्री हैं उनके द्वारा इसको जो है कि घोषणा किया गया था, जिसको सरकार द्वारा जो है कि लागू कर दिया गया है। अब यहाँ पे कहा जा रहा है कि आंगनबाड़ी वर्करों को रिटायरमेंट के बाद जो है कि खाली हाथ जो है कि घर नहीं जाना पड़ेगा। उनको जो है कि बासठ वर्ष की उम्र उम्र में रिटायर जब किया जाएगा तो उनको जो है कि यहाँ पे ग्रेचुइटी दी जाएगी। जो रिटायरमेंट राशि है वो जो है कि एक लाख पच्चीस हज़ार रुपये एक मुश्त जो है कि राशि दिया जाएगा सरकार के तरफ से। उसके बाद हम आपको बता दें कि आंगनबाड़ी बहनों के यहाँ पे मानदेय में भी वृद्धि किया गया था। उसके बाद जो है कि आइए दूसरी खबर जो निकल कर आ रही है, दूसरी बड़ी खबर जो निकल कर आ रही है, ये दूसरी बड़ी खबर जो है कि उत्तर प्रदेश राज्य से निकल कर आ रही है। ये उत्तर प्रदेश राज्य से क्या बड़ी खबर निकल कर आ रही है, यहाँ पे देखिए, प्रदेश की राज्यपाल आनंदीबेन पटेल ने पाँच सौ पैंसठ आंगनबाड़ी केंद्रों की दी सामग्री किट। तो यहाँ पे मुख्य बताया जा रहा है कि राज्यपाल महोदया आनंदीबेन पटेल जी के द्वारा जो है कि पाँच सौ पैंसठ आंगनबाड़ी केंद्रों पे इस सामग्री किट जो है कि वितरण की गई है। आंगनबाड़ी केंद्रों के समुचित विकास पर ध्यान दे रही है सरकार, इनके द्वारा जो है कि कहा जा रहा है। जैसा कि हम आपको बता दें कि आंगनबाड़ी केंद्रों को अब इस समय जो है कि मॉडल आंगनबाड़ी केंद्र बनाया जा रहा है, जिसमें हम आपको बता दें कि यहाँ पे केंद्र सरकार की योजनाएं हैं जो बताया गया था कि पाँच साल में दो लाख आंगनबाड़ी केंद्रों को जो है कि उत्कृष्ट आंगनबाड़ी केंद्र बनाया जाएगा, जिसकी जिस योजना के तहत जो है कि हर प्रदेश में अब आंगनबाड़ी केंद्रों को उत्कृष्ट बनाने की काम की जा रही है। सभी आंगनबाड़ी केंद्रों पे जो है कि यहाँ पे किट सामग्री वितरण की जा रही है। मुख्यमंत्री और जो है कि राज्यपाल के द्वारा आंगनबाड़ी केंद्रों को बढ़ावा दिया जा रहा है। उसके बाद जो है कि अगली बड़ी जो खबर निकल कर आ रही है, अगली बड़ी खबर जो है कि देखिए यहाँ बताया जा रहा है कि आंगनबाड़ी केंद्र के बच्चों को मजबूत करना होगा। तो यहाँ पे कहा जा रहा है कि आंगनबाड़ी केंद्रों को जो है कि मजबूत किया जाएगा, जिसमें जो है कि बताया जा रहा है यहाँ पे कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 के तहत गुरुवार को ब्लॉक स्तरीय हमारा आंगन हमारे बच्चे उत्सव कार्यक्रम का आयोजन किया गया है। ब्लॉक प्रमुख जो है कि प्रतिनिधि सतीश राय ने कार्यक्रम का शुभारंभ किया। इस दौरान जो है कि कंपोजिट विद्यालय की बच्चियों ने सरस्वती वंदना व स्वागत गीत जो है कि नृत्य प्रस्तुत कर, कर सका और बताया जा रहा है कि मनमोह लिया और बीयू राघवेंद्र प्रताप सिंह ने कहा कि शिक्षा की नींव वाटिका अर्थात जो है कि आंगनवाड़ी केंद्र परिषदीय विद्यालय के बच्चों बच्चे ही जो है कि जिन्हें हम मजबूत करना होगा। तो यहाँ पे इस तरह से आंगनबाड़ी केंद्र के बच्चों को मजबूत करने की बात कही जा रही है। उसके बाद जो है कि दूसरी बड़ी खबर जो निकल कर आ रही है, ये दोहरी घाट जो है कि उत्तर प्रदेश से निकल कर आ रही है। यहाँ पे आप देख सकती हैं, बताया जा रहा है हेडलाइन की आंगनबाड़ी कार्यकर्त्रियों को दिया गया प्रशिक्षण। तो यहाँ पे आंगनबाड़ी कार्यकर्त्रियों को प्रशिक्षण दिया गया है। आंगनबाड़ी कार्यकर्त्रियों के क्षमता संवर्धन के लिए जो है कि तीन दिवसीय उन्मुखी कार्यशाला प्रशिक्षण जो है कि गुरुवार को प्रदान किया गया है, जिसमें बताया जा रहा है कि प्रशिक्षण में कुल अंठावन आंगनबाड़ी कार्यकर्त्रियों को बेसिक शिक्षा विभाग द्वारा जो है कि विकसित किए गए हैं और पहल ऐप कैलेंडर निर्देशिका परिकलन के तहत जो है कि इनको प्रशिक्षण दिया गया है। तो ये अंठावन आंगनबाड़ी कार्यकर्त्रियों को ये प्रशिक्षण दिया गया है। अगली बड़ी जो खबर निकल कर आ रही है, अगली बड़ी जो खबर निकल कर आ रही है, यहाँ पे आप देख सकती हैं, बताया जा रहा है कि आशा भोजन माता और आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं की मांगें मुख्यमंत्री ने दिया कार्रवाई का भरोसा। तो यहाँ पे आशा भोजन माता और आंगनबाड़ी कार्यकर्त्री की जो मांगे थी उसको जो है कि मुख्यमंत्री जी के द्वारा कार्रवाई का भरोसा दिया गया है। कहा गया है कि आप लोगों की जो मांगे हैं उसको सुनी जाएगी और इस पर जो है कि नियमानुसार आवश्यक जो है कि इस पर कार्रवाई की जाएगी। जो आप लोगों की मांगे हैं उसको जो है कि प्रमुखता से लिया जाएगा और जो उचित मांग है उसको जो है कि पूरा भी किया जाएगा। ये जो है कि हम आपको बता दें कि उत्तराखंड मुख्यमंत्री जो है कि पुष्कर सिंह धामी जी के द्वारा कहा गया है, ये रविवार को आंगनबाड़ी संगठनों के द्वारा जो है कि पदाधिकारियों से मिलकर जो है कि ये बात किए हैं और आंगनबाड़ी बहनों के मानदेय में वृद्धि को लेकर, सेवा शर्तों में सुधार को लेकर इन्होंने जो है कि आश्वासन दिया है कि बहुत जल्द ही जो है कि इस पर फैसला लिया जाएगा। जो भी फैसला लिया जाएगा वो आंगनबाड़ी बहनों के हित में जो है कि फैसला लिया जाएगा। उसके बाद जो है कि अगली बड़ी जो खबर निकल कर आ रही है, अगली बड़ी जो खबर निकल कर आ रही है, आप यहाँ पे देख सकती हैं ये उत्तर प्रदेश राज्य से खबर निकल कर आ रही है। ये उत्तर प्रदेश राज्य से क्या बड़ी खबर निकल कर आ रही है कि एक तरफ जो है कि सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट के द्वारा आंगनबाड़ी सेविका सहायिकाओं को किसी अन्य विभाग के काम में न लगाए जाने को जो है कि रोक लगाई जा रही है, न काम में लगाए जाने की बात कही जा रही है। और दूसरी तरफ यहाँ पे जो है कि मुख्य निर्वाचन अधिकारी के द्वारा आंगनबाड़ी वर्करों को जो है कि चुनाव में ड्यूटी लगाने के लिए यहाँ पे पत्र जारी किया गया है। ये आंगनबाड़ी बहनों को पत्र जो जारी किया गया है, इसमें कहा गया है कि आंगनबाड़ी सेविका सहायिकाओं को जो है कि इसमें ड्यूटी लगाई जाएगी, जिसमें बताया जा रहा है कि शिक्षा मित्रों के साथ साथ महिला शिक्षकों में शिक्षक मित्र और रोजगार सहायकों, अनुदेशकों के साथ साथ आंगनबाड़ी कर्मियों को भी जो है कि इसमें लगाया जाएगा। यहाँ पे आप देख सकती हैं जो है कि निर्वाचन अधिकारी उत्तर प्रदेश के द्वारा जो है कि ये पत्र जारी किया गया है, जिसमें विषय क्या बताया जा रहा है कि लोकसभा सामान्य निर्वाचन 2024 के दृष्टिगत मतदान मतगणना क्रमिकों की तैनाती हेतु नियमित क्रमिकों की उपलब्धता न होने के कारण जो है कि मतदान मतगणना कार्मिकों के रूप में जो है कि शिक्षा मित्रों, महिला शिक्षा मित्रों, रोजगार सहायकों, अनुदेशकों, आंगनबाड़ी कार्मिकों व जो है कि अन्य सामाजिक कर्मियों को तैनात किए जाने संबंधी जो है कि सूचना उपलब्ध कराए जाने के संबंध में। तो ये जो है कि आंगनवाड़ी कर्मियों समेत अन्य कर्मियों को भी लगाया जाएगा। उसके बाद जो है कि यहाँ पे आप देख सकती हैं जो है कि बताया जा रहा है कि क्रमांक और पद का नाम, फिर जो है कि संख्या बताना है। इसमें जो है कि किस पद पे कितने जो है कि कर्मी हो रहे हैं बताना है। इसमें पद दिया गया है कि शिक्षा मित्र, महिला शिक्षा मित्र, रोजगार सहायक, अनुदेशक, आंगनबाड़ी कार्मिक और अन्य जो है कि सामाजिक कर्मी जो है उनके संबंध संबंधित जो है कि संख्या बतानी है कि किन किन विभाग में कितने कर्मियों की जो है कि उपलब्धता है और जो है कि इनकी ड्यूटी लगाई जाएगी। तो ये आंगनबाड़ी बहनें जो भी देख रही हैं वीडियो को, वो जो है कि कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अपना विचार जरूर बताएं। क्या ये जो है कि विभाग के द्वारा जो है कि आंगनबाड़ी बहनों को चुनाव में ड्यूटी लगाई जा रही है, क्या जो है कि सही है या नहीं है, अपना विचार अपने इसमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। अगली बड़ी जो खबर निकल कर आ रही है, आप देख सकती हैं यहाँ पे बताया जा रहा है कि बीआरसी बांकेगंज में धूमा धूमाधाम में माना शिक्षक विभाग का उत्सव। तो यहाँ पे जो है कि धूमाधाम में मनाया गया है शिक्षा विभाग का उत्सव। हमारा आंगन हमारे बच्चे में बेसिक शिक्षा पर बात कही गई है। तो इस तरह से जो है कि यहाँ पे आंगन आंगनबाड़ी केंद्रों पे जो है कि बताया जा रहा है कि आंग, हमारा आंगन हमारे बच्चे बेसिक शिक्षा पर बात कही गई है और जो है कि यहाँ पे कार्यक्रम रखा गया है, कार्यक्रम मनाया जा रहा है। तो जैसा कि हम आपको बता दें कि यहाँ पे प्रदेश की हर आंगनबाड़ी केंद्रों को अब उत्कृष्ट करने के लिए नई नई योजनाओं के साथ जो है कि आंगनबाड़ी केंद्रों को उसकी उच्चीकरण की जा रही है, उसको जो है कि बढ़ावा दिया जा रहा है, जिससे आंगनबाड़ी केंद्र पे बच्चों का रुझान अब बढ़ सके, बच्चे का जो है कि ठहराव हो सके, जिसके लिए आंगनबाड़ी केंद्रों को विकसित किया जा रहा है। तो ये आंगनबाड़ी बहनों के लिए 10 बड़ी खबरें जो निकल कर आ रही थी, जो कि हम आपको पूरे डिटेल से दिए हैं। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन कर लीजिएगा। फिर मिलेंगे अगले किसी महत्वपूर्ण खबरों के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।